हे नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार। मैं doctor Raghav Pujara, naturopathy consultant, life coach. दोस्तों, क्या आप ऐसे किसी मशीन के बारे में जानते हैं कि जो अपनी तकनीकी खराबियों यानी कि सॉफ्टवेयर को अपने आप रिजॉल्व कर दे? जी हाँ, ऐसे बहुत से मशीन निकले हैं, लेकिन क्या आप कोई ऐसा मशीन जानते हैं कि जो अपने हार्डवेयर सिस्टम को भी अपने आप रिकवर कर ले, ठीक कर ले अपने आप? ऐसा कुछ होगा तो वो मिरेकल होगा, और ऐसा ही एक मिरेकल हम अपने साथ लेकर घूम रहे हैं, वो है हमारा ये अद्भुत अमेजिंग शरीर, humanbody. हाँ जी दोस्तों, हम इसके हार्डवेयर की ही तारीफ कर रहे हैं। इसका पाचन तंत्र, हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम, हमारा एक्सक्रिएटरी सिस्टम, हार्ट, लंग्स और हमारे फेफड़े, ये सारे उसके हार्डवेयर ही तो हैं। हमारे हाथ, पैर, हमारा पेट, हमारा सिर, ये सारे उसके हार्डवेयर ही हैं। और इस हार्डवेयर को भी शरीर अपने आप ठीक कर लेता है। दोस्तों, आज हम ऐसी ही एक अद्भुत प्रक्रिया के बारे में जानने वाले हैं। लास्ट वीडियो में हमने शरीर की एक ऐसी ही अमेजिंग प्रक्रिया यानी कि पूर्ति, fulfilment एंड Supply के बारे में जाना। आज हम ऐसी ही एक और घटना के बारे में जानने वाले हैं जिसका नाम है दुरुस्ती, यानी कि auto recovery system of human body. और ऐसी ही तीसरी घटना यानी कि संवर्धन यानी कि growth, उसके बारे में भी हम इसी वीडियो में जानेंगे। बने रहिएगा हमारे साथ। अभी हम बात करेंगे दुरुस्ती के बारे में। दोस्तों, दुरुस्ती को हम एक और भाषा में रिनोवेशन भी कह सकते हैं और मेडिकल की लैंग्वेज में इसे हीलिंग प्रोसेस भी कह सकते हैं। दोस्तों, आपको ये जान के आश्चर्य होगा कि शरीर को काटने के बाद, ऑपरेशन में शरीर को काटने के बाद उसके ऊपर से टांके लिए जाते हैं, लेकिन अंदर की जो प्रोसेस है वो क्या होती है, कभी उसके बारे में जानने की कोशिश कीजिए। दोस्तों, हमारे शरीर में कभी कोई डॉक्टर इस अंदर की सिस्टम को जोड़ नहीं सकता, वो तो कुदरत ही जोड़ती है, वो शरीर खुद ही जोड़ता है। और ये कितना अद्भुत है कि हमारी चमड़ी के नीचे कई सारे तंत्र काम कर रहे हैं। रस नलिकाएं हैं, रक्त नलिकाएं हैं, अशुद्ध रक्त है, शुद्ध रक्त है, चेता तंत्र है। ये किस तरह से ये अपने आप में जुड़ जाते हैं, ये एक अद्भुत प्रक्रिया है। क्यों कोई अशुद्ध रक्त नलिका और शुद्ध रक्त, रक्त नलिका के साथ नहीं जुड़ता, जुड़ती है? क्यों रस नलिका रक्त नलिका के साथ नहीं जुड़ती है? ये सब अपने आप में ऑटोमेटिकली होता है। ये कुदरत की, ये हमारी ये अमेजिंग Body की एक अद्भुत प्रक्रिया है, यानी कि ये दुरुस्ती का जो काम है वो शरीर खुद ही करता है। इतना ही नहीं दोस्तों, एक और एग्जाम्पल दूं कि जब हम कहीं से कोई गिरता है और उसकी कोई हड्डी टूट जाती है, तो ये हड्डी डॉक्टर क्या डॉक्टर हड्डी को जोड़ के देते हैं? जी नहीं, डॉक्टर सिर्फ अपना काम करते हैं, हड्डी को एग्जैक्टली उसके सामने एक दूसरे के सामने जुड़ सके इस तरह से एडजस्ट करके रखना और उसे पैक कर देना ताकि हम बार-बार उसे हिलाए नहीं। ये आमने सामने बराबर आ जाने के बाद जो जुड़ने की प्रक्रिया है वो प्रक्रिया तो हमारा शरीर खुद ही करता है। यानी कि शरीर हड्डी जैसी इतनी मजबूत चीज को भी अपने आप जोड़ लेता है। सोचिए ये दुरुस्ती का, रिनोवेशन का, ये हीलिंग का कितना अद्भुत काम होगा, कितनी हाइट होगी कि जो हमारा जो हमारा फिजिकल Body है, जो हमारा हार्डवेयर है, उसको भी शरीर auto recovery system के साथ अपने आप हील कर लेता है। इसके अलावा छोटे-मोटे जो घाव हमारे शरीर पे लगते हैं वो तो हम सबने हील होते हुए देखे हैं, किस तरह से खड्डा हो जाता है, उसके बाद उसके अंदर रिकवरी आती है और धीरे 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 करके वहाँ पे एक दाग रहता है, फिर वो दाग भी निकल जाता है और पूरी स्किन नहीं आ जाती है। सोचिए ये कितना अद्भुत काम है। कभी सोचा है इसके बारे में? इसके बारे में सोचना चाहिए, चिंतन करना चाहिए, मनन करना चाहिए, तब हमें इसकी कीमत समझ में आएगी। ऐसा ही तीसरा काम यानी कि संवर्धन, Growth. शरीर अपना Growth भी खुद ही करता है। क्या किसी ने किसी को बड़े होते हुए देखा है? ये बड़े लोग कैसे हो जाते हैं? हम इतने से छोटे से थे, हमको चलना भी नहीं आता था, हमारे पैर भी सीधे नहीं रहते थे। उसके बदले धीरे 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 करके ये जो Growth आया, ये फाइव फाइव फुट या सिक्स फुट की हाइट हमें हुई, ये Growth हमारा शरीर खुद ही करता है। हमारे नाखून, हमारे आ, बाल और भी शरीर में कई सारी ऐसी प्रक्रियाएं हैं जिसमें कंटिन्यूअस Growth की प्रोसेस होती है। लास्ट वीडियो में हमने पूर्ति में भी देखा था कि एक सेल मरता है और उसके सामने नया सेल पैदा होता है। उसके साथ ही बच्चा जब छोटा होता है तब उसकी सेल रीजनरेशन की प्रोसेस इतनी फास्ट होती है और मरने की प्रोसेस स्लो होती है, धीरे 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 उसमें Growth आता जाता है और इस तरह से हमारा शरीर Growth भी अपने आप कर लेता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हमने देखा कि किस तरह से शरीर अपनी दुरुस्ती कर लेता है, कैसे हीलिंग करता है शरीर, कितनी अद्भुत auto recovery system है और इसके साथ ही कितनी अद्भुत ये Growth की प्रोसेस है जो अपने आप ही होती है। और ऐसा ही एक अद्भुत प्रक्रिया हमारे शरीर में होती है जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसका नाम है संरक्षण, यानी कि Body का Defence machanism. और ये डिफेंस Defence machanism तो इतना पावरफुल है, इतना बढ़िया है कि इसके बारे में जितना जानो उतना कम है और जानते ही इसके बारे हमारे शरीर से हमें प्यार होने लगता है, कुदरत के ऊपर हमें सम्मान होने लगता है, ये हमें गौरव होने लगता है कि हम उस कुदरत की बनाई हुई चीज़ है कि जो इतनी अद्भुत रचना कर सकती है। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ। ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, लोगों तक ये अवेयरनेस फैलाइए कि किस तरह से हमें हमारे health के ऊपर सोचना चाहिए, हमें डिजीज़ ओरिएंटेड मेंटालिटी से बाहर निकलकर health ओरिएंटेड मेंटालिटी बनानी चाहिए और शरीर के बारे में जागरूक हों, स्वास्थ्य के बारे में जागरूक हों, तो लोगों तक ये जागृति ज़रूर फैलाएं। हमसे बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.